प्रियंका गांधी ने खुद कहा था कि कॉंग्रेस ने यूपी में वोट कटवा उम्मिद्वार खड़े किये ताकि वो बीजेपी को हरा सकें उसका वोट काट सकें और गडबंदन जीत जाए लेकिन ये मामला सिर्फ यूपी तक सीमित नहीं है क्योंकि प्रियंका गांधी क के नेताओं को तड़कर कॉंग्रेस का टिकट थमाया गया भीमानमी वाले चंद्रशेखर से मुलाकात हुई और हकीकत तो यही है कि कॉंग्रेस के वोट कटवा उम्मिद्वार बीजेपी को कम गडबंदन का खेल ज्यादा खराब कर रहे हैं बीजेपी से निपटने में अभी वक्त लगेगा इसलिए उसकी कोशिश बीस्पी जैसी पाटियों को निपटाने की है ताकि कॉंग्रेस अपनी पकड़ यूपी में मजबूत कर सके कुछ ऐसी कहानी दिल्ली की भी है केजरीवाल ने कॉंग्रेस को सत्ता के शिकर से शुन्य पर ला दिया अब केजरी हैं तो उन्हें लगे हाथ दिल्ली और हर्याना के बारे में भी बता देना चाहिए कि दोनों जगहों पर कॉंग्रेस के कितने वोट कटवा उम्मिद्वार खड़े हैं क्योंकि हर्याना में भी कॉंग्रेस जेजेपी और इने लोग के रहते बीजेपी को मात नहीं दे सकती सूत्र बताते हैं कि दिल्ली और हर्याना दोनों राज्यों में कॉंग्रेस विधान सबाचुनाओ की तयारी कर रही है और दोनों जगह उसके निशाने पर बीजेपी नहीं क्षित्रिय पार्टियां हैं इसलिए माना जा रहा है कि दोनों जगह कॉंग्रेस के वुटकटवा केंडिडेड मैदान में हैं ब्यूरो रिपोर्ट नूज अफ इंडिया गौतम गंभीर को फसाने का केजरीवाल और मनीश स्थिसौदिया का खेल चालू है इसलिए अतिशी मरलीना से प्रेस कॉंफरेंस कर बिना किसी सबूत के गंभीर पर आरोप लगाया लेकिन पलटकर गौतम गंभीर ने करारा जवाब नहीं दिया बलकि अतिशी, सिसौदिया और केजरीवाल को मान हाने का नोटेस थमा दिया लेकिन केजरीवाल ठैरे पक्के खिलाडी इसलिए अतिशी को सुबह सुबह दिल्ली महिला आयोग भेज दिया दिल्ली महिला आयोग की अध्याक्ष स्वाति मालीवाल केजरीवाल की करीबी है और इसी वज़े से उन्हें ये पद भी दिया गया है इसलिए माना जा रहा है कि अब अतिशी, केजरीवाल और सी सौधिया की लड़ाई महिला आयोग लड़ेंगी लेकिन क्रिकेट के धुरंदर गौतम गंबीर अपनी नतिकता और साफ सुतरी छवी के साथ अडिग है उनका साथ देने के लिए मशूर क्रिकेटर हर्भजन सिंग मैदान में उतर आये हर्भजन सिंग ने ट्विट कर कहा कि वो गौतम गंबीर को बहतर जानते हैं और गौतम कभी किसी महिला के बारे में कुछ नहीं कह सकते लेकिन हरबजन सिंग को क्या पता कि गौतम गंभीर के जिरिवाल के फेर में फसे हैं और तिशी मारलीना ने अपनी शिकायत में कहा कि इसमें कोई शक नहीं कि इस मामले के पीछे गौतम गंभीर है वो एक महिला के खिलाफ नफरत भरा दुश प्रचार कर रहे हैं अगर बीजेपी और गौतम गंभीर एक शशक्त महिला के खिलाफ ऐसा कर सकते हैं तो अन्य महिलाओं की सुरक्षा कैसे सुनिश्चित करेंगे दिल्ली महिला आयोक से की गई अतिशी की शिकायत का मजमून ये बताता है कि ये मामला चुनावी है सियासत के खेल में किसी पर कीचन जब तक उछाला नहीं जाएगा जब तक चुनावी रंग जम नहीं जाता और केजिरिवाल इसके पुराने माहिर खिलाडी है आम आदमी पाटी की उम्मिद्वार अतिशी मरलीना के आरोप से गुसाय गौतम गंभीर ने इसके पहले ट्विट कर केजिरिवाल को निशाने पर लिया था और लिखा था कि अरविंद्व के जिरिवाल मैं महिला की निजिता से खिलवाल को लेकर आपके कृत्य की निंदा करता हूँ वो भी ऐसी महिला जो आपकी साथी हैं और वो भी चुनाव जीतने के लिए आपके दिमाग में गंदगी भर गई है जरूरत ये है कि कोई आपकी ही जालू से आपके गंदे दिमाग की सफाई करने का काम करे और इसके बाद गौतम ने तीनों को मानहाने का नोटिस थमा दिया ब्यूरो रिपोर्ट निउस ओफ इंडिया मायावती आजकल प्रधान मंत्री बनने के सपने देखने में व्यस्त हैं मोदी के हर बयान पर उनकी खास नजर होती है और इन दिनों मोदी की जाती उनके पेट का दर्द बनी है पिछले कई दिनों से वो मोदी की जाती को लेकर राजनीतिक मंतर मारने की कोशिश कर रही है और इस बार एक नया मुद्दा उच्छाला है कि मोदी अगर जन्म से पिछड़े होते तो RSS कभी उन्हें प्रधान मंतरी नहीं बनने देता अब मायावती को ये कौन याद दिलाए कि ना तो RSS ने नरेंदर मोदी को गुजरात का मुख्यमंतरी बनाया था और ना ही RSS ने उनको देश में इतना लोकप्रिय बनाया बलकि RSS में ही कई लोग हैं जो नरेंदर मोदी को ज्यादा पसंद नहीं करते एक बड़ा उधारण मायावती प्रवीन तोगडिया को देख कर समत सकती थी जिने RSS स्यत्याकपत्र तक देना पड़ गया लेकिन मायावती को आखिर तक जाती की राजनित करनी हैं जिसके चलते वो मोदी की जाती को लेकर लगातार उन्हें घेरने की कोशिश करती हैं हालकि ये बात अलग है कि मायावती खुद हमेशा जाती की वज़े से ही यूपी की मुख्य मंत्री बनी शायद यही वज़े है कि उन्हें बड़े पद पर बैठे शक्स की जाती सबसे पहले नजर आ जाती है ब्यूरल रिपोर्ट निउस ओफ इंडिया दिगविजे सिंग और उनके चेले चपाटे भोपाल में घूम घूम कर ये कह रहे हैं कि सादवी के जहासे में ना आएं जागो मात्रशक्ती जागो और सादवी प्रग्या सिंग ठाकोर सब को बता रही हैं कि दिग्विजे सिंग की साजिशों की वज़े से उन्हें कितनी आतनाय जहिलनी पड़ी सादवी इस तरह की बाते जब भी करती हैं उनकी आखों से आसूं की बुंदे टपकने लगती हैं बोपाल की महिलाय भावू को जाती हैं एक इसत्री का ऐसा अपमान दिग्विजे सिंग महिलाओं को लेकर सतर्क हैं इसलिए उनके निशाने पर बोपाल की महिलाये हैं दिग्गी राजा के आरोपों पर बस इतना कहती हैं कि नतीजे बता देंगे कि कौन साधू है और कौन शैतान जादू टोना तंत्र मंतर से लेकर बाबाओं की परेड तक करवा चुके दिग्विजय सिंग ने कोई ऐसा नुस्का नहीं छोड़ा जिसे उन्होंने नहीं आजम हो गए हम मैसेज के जरिये मत दाताओं को ये बताने की कोशिश हो रही कि साध्वी पर तीन राज्यों में मामले हैं इसलिए उनकी आसू के साथ बहने की जरूरत नहीं साध्वी के आसू नकली हैं साध्वी और शैतान की ये भोपाली लड़ाई बेहद दिल्चस्प हो दियुर रिपोर्ट निउस ओफ इंडिया खारिज कर दे और राहूल गांदी को आदेश दे कि वो देश की जनता से इस बात की माफी मांगे क्योंकि सुप्रीम कोट के नाम पर जूटा बयान दे कर राहूल गांदी ने देश की जनता को गुमरा करने का काम किया है इसलिए उन्हें माफी भी जनता से ही मांगनी चाह प्रशिका को सुप्रिम कोट द्वारा स्विकार किये जाने के बाद राहूल गांधी ने कहा था कि अब सुप्रिम कोट ने भी मान लिया है कि चौकी दार चूर है। बीजेपी नेता मिनाक्षी लेखी ने इसे कोट की आउमाननावाना और राहूल गांधी के खिलाफ याचिका दाखिल की। अब देखते हैं कोट क्या करता है और फिर राहूल क्या करते हैं। ब्यूरे रिपोर्ट निउस ओफ इंडिया। हिंदुस्तान की राजनीत में मायावती की माया बड़ी गजब की है। वो क्या करती हैं, क्या कहती हैं, क्या सोचती हैं किसी को नहीं पता। यूपी में जिस समाजवादी पाटी को वो गुंडो की पाटी कहा करती थी उसी से हाथ मिला लिया। कॉंग्रेस की अगवाई वाली जिस मनमोहन सरकार को वो बिना शर्ट बाहर से समर्थन दिया करती थी उसी का खेल UP में खराब करने की पूरी कोशिश की और मद्धे प्रदेश में उसी कॉंग्रेस को समर्थन दे कर कमलनात की सरकार बनवा दी लेकिन मायावती का मायावी किस्सा सिर्फ इतना भर नहीं है इसके आगे की कहानी ये है कि अब दिल्ली में मायावती कॉंग्रेस का खेल खराब करने की पूरी प्लैनिंग कर चुकी है दरसल उत्तरपुर्वी दिल्ली की सीट से कॉंग्रेस की शीला दिक्षित चुनाव लड़ रही हैं उनकी टककर दिल्ली बीजपी अध्यक्ष, मनोच तिवारी और आम आदमी पार्टी के बड़े निता दिलीब पांडे से है दिलीब पांडे इस सीट पर कॉंग्रेस के वोट काटने से ज्यादा कुछ नहीं कर सकते लेकिन इस बीच मायावती ने शीला दिक्षित को हराने की पूरी प्लैनिंग की है मायावती ने यहां से अपने करीबी राजवीर सिंग को चुनावी मैदान में उतार दिया है इससे शीला दिक्षित की मुश्किल इस वज़े से बढ़ने वाली है क्योंकि उत्तर पूर्वी दिली सीट पर दलितों का भी एक बड़ा वोट बैंक है 2009 के चुनाव में भी मायावती ने यहां से प्रत्याशी उतारा था जिसे 17 प्रतिशत वोट मिले थे हलाकि जीत कॉंग्रेस की जरूर हुई थी लेकिन तब ना तो बीजे पीतनी मजबूत थी और नहीं आम आदमी पाटी का उदय हुआ था वैसे भी एक सीट पर 17 प्रतिशत वोट बहुत ज्यादा होते हैं और अगर इस पार ऐसा कुछ हुआ तो शीला दिक्षित का जीतना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन भी हो जाएगा ब्यूरे रिपोर्ट निउस अफ इंडिया आजमगर से पहली बार किस्मत आजमा रहे अखलेश मुश्किल में फस्ते दिख रहे हैं एक तरफ निरहुआ तो दूसरी तरफ चुनाव अधिकारी हालात ये हैं कि अखलेश आजमगर में सभाएं भी नहीं कर पाए उनकी चार सभाएं आजमगर के अलग-अलग इलाकों में होनी थी लेकिन अचानक उन सभी सभाओं को रद्ध कर दिया गया बात खुली तो समाजवादी पाटी प्रशासन पर चड़ दोड़ी और कहने लगी कि प्रशासन चुनाव रद्ध करवाने की कोशिश में है जबकि प्रशासन का कहना है कि सभा करने के लिए उसने मना ही नहीं किया सभारद्ध करने का नुरोध समाजवादी पाटी ने ही किया है अखलेश और प्रशासन के बीच इस खेल की हकीकत कुछ और है हकीकत ये है कि अखलेश की तरफ से चुनावी खर्चे का हिसाब दरसल नियमों के मुताबिक चुनाव आयोग ने हर उम्मिद्वार के लिए खर्च की एक सीमा तैकर रखी है सभाओं और प्रचार में होने वाले खर्च की जाँच भीकी जाती है और आयोग की तरफ से हर चीज की खिमत भी तैय है बस इसी चक्कर में अखलेश यादव को अपनी सभाएं रद करनी पड़ी लेकिन समाजवदी पाटी का आरोप है कि प्रशासन ने जान बूच कर खर्च की पूर्वे निर्धारित दरों को संशोधित कर दिया है हलाकि ऐसा होता नहीं है आजमगण में अखलेश यादव कड़ी लड़ाई में फसे है बीजपी अखलेश को हराने के लिए अपना पूरा जोर लगा रही है योगी अधित्यनाथ से लेकर पाटी के कई नेता सभाएं कर चुके हैं यहाँ तक कि पीम मोधी भी आजमगण में बड़ी रैली कर चुके हैं ऐसे में अखलेश को अपनी सभाएं रद करवाना महेंगा पड़ सकता है नेरहुआ लगा अतार इस बात का दावा कर रहे हैं कि अखलेश को तो हारना ही होगा योगिया अधित्यनात ने भी कुछ ऐसा ही दावा किया ब्यूरो रिपोर्ट निउस ओफ इंडिया राहुल के साथ रहने वाले सिपाही कब सेल्फ गोल कर दे ये कहा नहीं जा सकता एक समय मणी शंकर रैयर, सल्मान खुर्शीद और कपिल सिबल जैसे नेता सोनिया वाली कॉंग्रेस को फ़साया करते थे और इस समय सफेद बाल और काली दाड़ी वाले सैम पित्रोदा राहुल की कॉंग्रेस के सामने मुश्किल खड़े करते रहते हैं 84 सिख दंगो के सवाल पर सैम पित्रोदा ने कहा कि अब क्या है 84 का जो हुआ सो हुआ मतलब पित्रोदा अंकल ये कहना चाहते हैं कि ये देश हजारों सिखों के कतले याम को भूल जाए ये देश लाखों परिवारों के दर्द को भूल जाए और ये देश भूल जाए एक ऐसे नरसंगहार को जो करोडों लोगों के मुल्क पर काले धब्बे की तरह लगा हुआ है सैम पित्रोदा के इसी बयान पर वीजेपी मुखर हो गई है दिल्ली से लेकर पंजाम में प्रदर्शन होने लगा है साहिर सी बात है चुनाव है तो प्रदर्शन भी तेज होंगे लेकिन इसका मौका खुद कॉंग्रेस और सैम पित्रोदा ने दिया है मोदी रोहतक में रैली कर रहे थे तो उन्होंने भी सिख दंगो को लेकर कॉंग्रेस को घेरा सैम पित्रोदा के बयान का जिक्र किया और कॉंग्रेस को खरी खोटी सुनाई आनन फानन जब पित्रोदा को लगने लगा कि फिर उनसे गलती हो गई तो फोरण स्वन मंदिर के साथ एक फोटो ट्विटर पर शेयर कर दी सैम पित्रोदा डेमेज कंट्रोल की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन पित्रोदा ने 84 की दर्दनाक याद को भूलने की बात कहकर कॉंग्रेस को फिर कट घड़े में खड़ा कर दिया है और दिल्ली पंजाम में राहूल को इसका खामियाजा भी भूगतना पड़ सकता है सिख दंगो को लेकर दरसल कभी कॉंग्रेस गंभी रही नहीं ना तो राजीव गांधी के टाइम में और ना ही राहूल गांधी के टाइम में राजीव कहते थे एक बड़ा पेड़ गिरता है तो धर्ती हिलती है और राहूल ने क्या किया राहुल ने मध्यप्रदेश में उस कमनलात को मुख्यमंत्री बना दिया जिने बार-बार सिख दंगों से जोड़ा जाता है लेकिन कॉंग्रेस है कि मानती ही नहीं Bureau Report, News of India बनाने का मुद्दा ही कारगर सावित हो रहा है जो की NDA के हक में जाता नजर आ रहा है दरसल पांच चरण के मत्दान खत्म होने के बाब जूद विपक्ष ने ठोस धंग से किसी एक निता का नाम प्रधान मंत्री पत के लिए प्रस्तावित नहीं किया है यानि टुकडों में बटे विपक्ष पर बिहार की जनता इस बार भरोसा करने के मूड में नहीं दिख रही बिहार में महागडबंधन के सबसे बड़े घटकतल आरजीडी को कॉंग्रेस अध्यक्ष राखुल गांधी में पीएम बनने की संभावना आधे चुनाव खत्म होने के बाद दिखती है उसमें भी वस्पा सुप्रीमो मायाबती और बंगाल की दिदी ममता वनर जी के पीएम बनने की चर्चाएं राजी के महागडबंधन विरोधी बोटरों को पुर्जोर तरीके से एंडिये के पाले में धकेल रही है धुल्मल रवये वाली सरकारे और बार बार के चुनाव का तजुर्बा लोगों को मोदी के स्थाई शासन की ओर आकरशित कर रहा है अगर सीधी बात की जाये तो चुनाव के पहले से ही बिहार मिर अंडिये के खिलाफ खड़ा हुआ महागडबंधन एक दिखने की कोशिच तो भरपूर करता रहा लेकिन एक दिखने और एक होने में अंतर होता है और यही वज़र है कि सविधान बचाने की शपत लेकर चुनाव में उतरने की बात करने वालों ने महस जाकिगत समीकरण के आधार पर ही अपने एलाइंस में सीटों का बड़बार किया मौजूदा हालाद की बात करें तो साफ दिख रहा है कि महागडवंधन के सभी दलों के नेता एक साथ प्रचार करने से बच रहे हैं वहीं NDA अंतिम दौर में साजह अभियान पर जोर दे रहा है बिहार में चटे चरण में साथ लोक सबा सीटों पर बारा माई को वोटिंग होनी है रोपोर्ट न्यूज ओफ इंडिया पूर्वी दिल्ली में आतिशी मरलीना के अभधर चर्चे बटने की चर्चा हुई तो केजिरी वाल एंड कंपनी ने बिना कुछ सोचे समझे गौतम गंभीर का नाम उच्छालना शुरू कर दिया शिकायतों के लिए दर्वाजे दर्वाजे पहुँच गए और चुनावी टकर गौतम गंभीर से है तो गौतम को बेईज़त करने के लिए उनकी नियत पर सवाल उठाने शुरू कर दिये अभधर परचे आतिशी के बटे हैं, छवी आतिशी की खराब हुई है और केजिरी वाल इसमें सियासी फायदा ढूंडने निकल पड़े हैं किसी को नहीं पता परचे कहां से आए और किसने बटवाएं लेकिन केजिरी वाल के लिए चुनाव जीतना सर्वो परी है इसी वज़े से वो फौरन गौतम गंभीर को विवाद में घसीट लाए केजिरी वाल बीजेपी का नाम भी ले सकते थे आरोप लगा सकते थे जाच की मांग कर सकते थे लेकिन उन्हों ने तो ऐसा कुछ नहीं किया उनके टारगेट पर आए सीधे गौतम गंभीर क्योंकि केजिरी वाल को लगता है गौतम गंभीर को बदनाम करके वो पूर्वी दिल्ली की सीट जीत सकते हैं हलाकि गौतम गंभीर ने फोरन ट्वीट पर ट्वीट किये और केजिरी वाल को करारा जवाब जड़ दिया पहले उन्होंने केजिरिवाल से दिमाग की गंदगी साफ करने की बात कही और फिर इतने भावूख हो गए कि ट्विट पर लिख दिया अगर आम आदमी पाटी आरोप सावित कर देगी तो वो जन्नता के सामने फांसी लगा लेंगे लेकिन केजिरिवाल तो केजिरिवाल हैं उन्होंने एक बार भी यह नहीं सोचा कि बिना किसी तत्य बिना किसी सबूत के वो जिस गौतम गंभीर पर आरोप लगा रहे हैं उन्हें तो बस यही आता है आरोप लगाओ और जब वक्त निकल जाए तो भाग लो या माफी मांग कई बार पहले भी वो लोगों से माफी मांग चुके हैं और हो सकता है चुनाओ खत्म होने के बाद गौतम गंभीर से भी माफी मांग लें क्योंकि केजिरिवाल क्या करते आए हैं यह सब को पता है लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो एक महिला के खिलाफ हुए अभद्र व खफा होकर शत्रगन सिना कॉंग्रेस में चले तो गए लेकिन आगे की सियासी राह अब शत्रगन के लिए बहुत आसान नहीं शायद अब उनको ज्यादा दिन तक राजनीत करनी भी नहीं और इसी वज़े से बगावत का जंडा वो तेजी से उंचा कर रहे थे शत्रगन च साय था जो कायस्त बाहुल पतना साहिब से उन्हें संसत पहुंचा देता था और इस बार की कहानी दूसरी है शत्रगन सिना इस बार उस कॉंग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं जिसका जनधार मौजूदा वक्त में ना तो पतना में ज्यादा है ना पतना में और दूसरी बड़ी मुश्किल ये कि बीजेपी के रविशंकर प्रसाद भी इसी सीट से मैदान में हैं जिनके पास खुद को बताने के लिए कायस्त शब्द भी है और बीजेपी का साया भी और अंदाजा इस बात से लगाईए कि इस लोकसभा क्षित्र की 6 विदान से फतुआ को छोड़कर बाकी की 5 सीटे बीजेपी के ही पास हैं लेकिन इस बार का चुनाओ थोड़ा सा अलग है इस बार बात जाती से उपर उठ चुकी है बीजेपी का बड़ा मुद्दा राष्ट्रवाद और राष्टिय सुरक्षा है जिसका ढोल भी खूब पीटा ज रहा है पटना साहिप के तो वो स्थानिय लोग भी मोदी के नाम पर हाथ उठा देते हैं जिने राज्जी में लालू और तेजस्वी पसंद है लेकिन बात जब पटना से उठकर दिल्ली पहुँचती है तो माहौल भी बदलता है और मिजाज भी इसी वज़े से शत्रुग नहीं ब्यूरो रिपोर्ट निउस ओफ इंडिया